श्री राधे राधे। भक्तों, भगवान अवतार काल में जहाँ लीलाएं करते हैं, भक्तों को आनंद प्रदान करते हैं लीला के द्वारा, वही स्थान तीर्थ बन जाते हैं और फिर सदा के लिए दर्शनीय हो जाते हैं। एक स्थान है जगन्नाथपुरी में, उसको बोलते हैं बेड़ी हनुमान जी, जहाँ किशोरी माता जी अपने भक्तों को साथ लेकर के दर्शन करने गई थी। वहाँ बेड़ी हनुमान जी नाम का जो स्थान है, वहाँ हनुमान जी विराजमान हैं और उनको बेड़ी लगी हुई है। महाराज, आप कहेंगे ऐसी कैसी बात है, हनुमान जी को बेड़ी लगा दी गई। तो आपको वहीं की पहले लीला सुनाते हैं ठाकुर जी की और उनके भक्त हनुमान जी की। समुद्र की गर्जना से श्री सुभद्रा जी की निद्रा भंग हो जाती थी। आपको तो पता ही है कि जगन्नाथ भगवान के मंदिर में कृष्ण, बलराम और सुभद्रा माता हैं। बीच में सुभद्रा जी हैं, एक एक तरफ कृष्ण बलराम हैं। तो समुद्र की गर्जना की आवाज से सुभद्रा जी की निद्रा भंग हो जाती थी। तो श्री जगदीश भगवान द्वारा उस आपत्ति के निवेदन करने पर भगवान श्री राम जी ने समुद्र को शांत करने के लिए श्री हनुमान जी की नियुक्ति कर दी। पुरी में नित्य भात प्रसाद सेवन करते करते लीलामय भगवान की इच्छा से श्री हनुमान जी एक दिन मोदक प्रसाद पाने अयोध्या जी चले गए। भक्तों, जगन्नाथपुरी में भात प्रसाद अर्थात चावल प्रसाद की रिवाज बहुत ज़्यादा है। अब हनुमान जी तो अयोध्या में रहते थे, अयोध्या से बुलाए गए थे वहाँ सेवा के लिए, तो मोदक प्रसाद पाने के लिए अयोध्या जी चले गए और अवसर देख करके समुद्र ने उत्पात प्रारंभ कर दिया। उसका कारण हनुमान जी की अनुपस्थित सिद्ध होने पर भगवान श्री राम जी से निवेदन की गई वो बात कि हनुमान जी अपना सेवा छोड़ करके चले गए अयोध्या जी, और पूछने पर हनुमान जी ने विनीत भाव से अपनी अनुपस्थिति का कारण निवेदन किया। तो भगवान राम जी मुस्कुराने लगे कि अयोध्यापुरी का प्रसाद पाने के लिए आ गए अयोध्या, और वहाँ सुभद्रा जी की निद्रा में बाधा डालता है समुद्र अपनी आवाज से।
तो भगवान मुस्कुराते हुए जगन्नाथ भगवान से नियमतः हनुमान जी को मोदक का भोग लगाने को कहा। राम जी ने कहा जगन्नाथ भगवान से कि हनुमान जी को मोदक प्रसाद मेरा दिया करिए। और उनके पैरों में कटी पर्यंत बेड़ी डलवा दी कि वहीं रहो, अब भाग भाग के यहाँ नहीं आए करो। जिसका दर्शन अभी तक वहाँ सभी को सुलभ है महाराज, वो बेड़ी वाले हनुमान जी को बेड़ी लगी हुई है। उसी समय से श्री हनुमान जी को नित्य लड्डुओं का भोग लगता है। तभी से समुद्र की गर्जना की जो ध्वनि है वो वहाँ बंद हुई है। बहुत भयंकर ध्वनि गर्जना की आती थी समुद्र की, लेकिन हनुमान जी जब वहाँ खड़े हो गए तब से वह आवाज़ बंद हो गई, क्योंकि हनुमान जी का भय हुआ समुद्र को। तो उस भय के कारण वो आगे भी नहीं बढ़ता, नहीं तो रोजाना आगे की तरफ धक्का देता चला आ रहा था समुद्र। मंदिर से दूर हनुमान जी सदा कान लगाकर जिस स्थान से समुद्र की गर्जना सुनते रहते हैं उसका नाम श्री कानवत हनुमान जी प्रसिद्ध है। और श्री जगदीश मंदिर में कई दिन श्री किशोरी जी का दर्शन करके समीपवर्ती वयोवृद्ध श्री महंत जी ने आकृष्ट हो मंडली सहित किशोरी जी से कीर्तन और प्रार्थना का आनंद बरसाने हेतु कृपा की, प्रार्थना की। वहाँ के महंत जी ने प्रार्थना किया किशोरी माता से कि भक्तों सहित आप यहाँ अपनी कथा और कीर्तन का आनंद प्रदान करिए। श्री किशोरी जी सभी भक्तों सहित साक्षी गोपाल जी के दर्शनों से लौट करके उनके स्थान पर पधारी और प्रार्थना सहित कीर्तन का आनंद बरसाने की कृपा की। इससे महंत जी महाराज बहुत प्रभावित हुए और आग्रहपूर्वक प्रसाद पवा करके तब जाने दिया। और उसके बाद 23 जनवरी सन चौवन को जब किशोरी जी जगदीश भगवान से विदा लेकर मद्रास जाने के लिए ट्रेन में विराज गईं, उस समय महंत जी ने भाव विभोर होकर विदाई में किशोरी जी को मखमली आसन और कई विभिन्न प्रकार के प्रसाद भेंट किए। और महाराज फिर आगे जब पहुंचे हैं माता विजयवाड़ा, तो किशोरी जी सहित सभी भक्त ट्रेन से उतरे और सामान की सुरक्षा के लिए श्री सुकृत जी और रामेश्वर सिंह जी को प्लेटफार्म पर छोड़कर केदारनाथ जी, स्वामी ज्ञानानंद जी, श्री bhai ji, किशोरी जी के माता पिता जी, दीनदयाल जी और युगल किशोरी जी, ऐसे बहुत से भक्त थे भक्तों। उन लोगों ने किशोरी जी के साथ श्री कृष्णा गंगा में स्नान करके 200 सीढ़ी चढ़कर ऊपरी शिखर पर अवस्थित भगवती श्री दुर्गा जी, श्री महादेव जी एवं पवन कुमार श्री हनुमान जी का दर्शन किया। पुनः विजयवाड़ा नगर के अनुपम सौंदर्य का अवलोकन करते हुए साढ़े सात बजे रात में रिक्शों द्वारा वापस स्टेशन पहुंचे। वहाँ के रिक्शों की ऐसी बनावट थी कि उसमें केवल एक ही व्यक्ति बैठ सकता था, अतः पैंतालीस रिक्शे करने पड़े। स्टेशन पर विश्व कल्याणार्थ प्रार्थना से निवृत्त हो भक्ति भावना से भरी हुई जो कीर्तन की वहाँ माता की कृपा हो रही थी ना, उससे वहाँ के लोग आनंदित हो गए। फिर प्रसाद ग्रहण करके किशोरी जी विजयवाड़ा से प्रस्थित हो फिर मद्रास पहुंचे और केदारनाथ जी के परिचित सज्जन के निवास स्थान पर विराजने की कृपा की। गर्मी की विशेष अनुभूति के कारण भक्तों सहित किशोरी जी समीपस्थ समुद्र में स्नान करने गई और वहाँ की बालू मोरंग जैसी मोटी थी। श्री किशोरी जी के साथ होने के कारण सभी लोग सरोवर में जैसे निर्भय होकर समुद्र स्नान प्रवृत्त हुए और जैसे तालाब में नहा रहे हैं सब समुद्र में नहा रहे थे। माता साथ में थी इसलिए निर्भय थे भक्त लोग। स्नान करते समय लोग लहरों के आने पर गिर गिर जाते थे और उनके घुटनों आदि में समुद्र की जो मोटी मोटी बालू होती थी वो घिस जाती थी। अतः लहरों पर उछल उछल कर स्नान करने की युक्ति सिखाई गई, जिससे भक्तों को फिर स्नान में बहुत सुविधा प्रतीत हुई और उछल न सकने पर लहरें गिरा करके रगड़ती जाती थी। गर्मी के कारण सभी को स्नान में बहुत आनंद आया। मकान पर वापस आकर विश्व कल्याण की प्रार्थना के पश्चात स्वल्पाहार ग्रहण करके किशोरी माता ने मकान की छत पर शयन किया।
और भक्तों, फाल्गुन महीना का प्रारंभ ही था, लेकिन मद्रास में गर्मी, ये देख करके उत्तर भारतीय भक्त लोग बहुत आश्चर्य में पड़े कि यहाँ तो इतनी गर्मी हो रही है। और उसके बाद प्रातः समुद्र स्नान करके श्री सीताराम जी, कपिलेश्वर महादेव, श्री पार्थ सारथी भगवान एवं गोपुर की भव्य मूर्तियों का सभी ने दर्शन किया। रात्रि में भक्तों सहित किशोरी जी एक्सप्रेस ट्रेन के द्वारा मद्रास से रामेश्वरम को प्रस्थित हुई और वो ट्रेन जगमगाते हुए कितने स्टेशनों को छोड़ती हुई भाग रही थी। और महाराज बहुत ही आनंदित थे सब लोग कीर्तन भजन करते हुए। प्रातः लगभग छह बजे ट्रेन रामेश्वर धाम पहुंच गई, जहां राजीव लोचन रकुल भूषण भगवान श्री राम जी के कर कमल द्वारा विराजमान श्री रामेश्वर भगवान का अति भव्य परम विशाल मंदिर है। भक्तों ने किशोरी जी के साथ ही एक धर्मशाला में निवास किया, जिसमें सब प्रकार की सुविधा थी। और धर्मशाला द्वार के सामने एक अन्न क्षेत्र था, जिसमें प्राय दिन भर सदाव्रत चलता था। समीप ही शांत समुद्र, जिसमें लहरें भी नहीं उठती और बहुत दूर तक गहराई भी बहुत कम, किंतु उसमें यत्र तत्र लघु विशाल पत्थरों की कभी कमी बिल्कुल नहीं, बहुत पत्थर। अतः बहुत सावधानी पूर्वक इधर उधर आगे पीछे पैर बढ़ाया जाता है, क्योंकि पत्थरों में गिर सकते हैं। वहाँ के पत्थर प्रमाणित करते थे कि लंका जाते समय भगवान श्री राम जी ने समुद्र की प्रार्थना से उस पार सेतु बंधवाया और वापस लौटने पर तोड़वाया था। वही पत्थर यहाँ भी तक समुद्र में फैले पड़े हैं। और भगवान श्री राम जी की जिस वंक भ्रकुटी को देखकर समुद्र ने ब्राह्मण रूप में प्रकट होकर सेतु बंधवाने की प्रार्थना की थी, उसे वह अभी तक नहीं भूल पाने के कारण वहां गरजने का साहस नहीं करता है। और जगह तो समुद्र में गर्जना होती रहती है, किंतु वहां रामेश्वरम में समुद्र में कोई गर्जना नहीं, बिल्कुल शांत। भगवान को प्रसन्न करने के लिए अपने स्वाभाविक शांत स्वरूप को दिखा रहा है।
वैसे तो समुद्र स्वभाव से शांत नहीं होता, लेकिन भगवान राम को समुद्र ने अपना स्वाभाविक स्वरूप शांति का दिखलाया है। महाराज हम बिल्कुल शांत हैं, हम कोई गर्जना नहीं कर रहे। तो उस समुद्र में सभी भक्तों ने स्वेच्छापूर्वक निर्भय होकर आनंद सहित स्नान किया और उसके बाद दर्शन पूजन किशोरी मैया के साथ रामेश्वरम मंदिर में सब लोगों ने किया। मंदिर बड़ा विशाल है रामेश्वर भगवान का, सुंदर भी है। नौ दस खंड ऊंचे चार गोपुर हैं, जिसमें नीचे से शिखर पर्यंत देव मूर्तियां दर्शन देती रहती हैं। और मंदिर के भीतर चार सहस्र फुट लंबी और तीस फुट ऊंची दुकानों की पंक्तियों से सुशोभित बारह दरियां। मंदिर के घेरे में तीर्थ रूप बाईस कुंड हैं। सभी में स्नान और आचमन करके मुख्य मंदिर में प्रवेश किया गया। सौ फुट लंबा, पैंसठ फुट चौड़ा और एक सौ पचास फुट ऊंचा। पंडा लोग पहले हनुमदीश्वर का पूजन करा के श्री रामेश्वर महादेव मंदिर द्वार पर ले गए। भीतर प्रवेश निषेध होने के कारण पुजारियों के हाथ से सभी पूजन कराया गया। दूसरे दिन घंटा बजते ही जब सब लोग मंदिर में गए कुछ पूजा लेकर, पुजारी जी ने रामेश्वर के एक मणिमय स्वरूप का दर्शन कराया। उनतीस जनवरी सन चौवन को लगभग बत्तीस भक्तों के साथ किशोरी जी राम झरोखा मंदिर का दर्शन करने पधारी। उस मार्ग में एक जगह चने और लड्डू का प्रसाद यात्रियों को देने की प्रथा थी। आगे श्री राम झरोखा है तो सबसे ऊंचे एक टीले पर बना है। भगवान श्री राम जी का उसमें दर्शन है। वहां से बहुत दूर तक चारों ओर का दृश्य दृष्टिगोचर होता है। राम झरोखे का मंदिर। तो माता ने कहा ये राम झरोखे वाला मंदिर जैसे हमें बता रहा है कि राम झरोखे बैठ के सबका मुजरा ले, जैसी जाकी चाकरी तैसो ताको दे। वो जो राम झरोखा मंदिर था उसको देखते ही माँ ने ये बात बोली और सबको लगा कि हाँ बिल्कुल सही कर रही हैं माता। तो यहाँ राम झरोखे में बैठ के राम जी सबको देखते रहते हैं।
और वो जिसकी चाकरी जैसी है उसके अनुसार ही उसको प्रभु का प्रसाद मिलता है। और भक्तों, ये स्थान बस्ती से बाहर एकांत में है। वहाँ से वापस धर्मशाला आकर के दैनिक प्रार्थना और प्रसाद सेवन करके तब सबने विश्राम किया। 30 जनवरी सन चौवन को सभी भक्त किशोरी जी के साथ रामेश्वरम से ट्रेन द्वारा धनुषकोट तीर्थ का दर्शन करने गए। धनुषकोट स्टेशन से समुद्र के पहले झोपड़ियों की एक बस्ती थी। कहा जाता था कि लंका से वापस आते समय सागर की प्रार्थना से भगवान श्री राम ने इसी स्थान पर अपने बनाए हुए सेतु को धनुष की कोटि से तोड़ा था, इसलिए इस स्थान का नाम धनुषकोट तीर्थ पड़ा। यहाँ सभी ने स्नान किया और उसके बाद रामेश्वरम आ गए। वहाँ की कथा भक्तों, लंका विजय के लिए सचल सदल और सब लोग भक्त लोग जाते समय भगवान श्री राम ने गंधमादन पर्वत पर डेरा डाला। मुनियों की सभा में शिव भक्त रावण के विनाश का उपाय पूछा। ऋषियों ने तात्कालिक कर्मकांड के सर्वमान्य धुरंधर विद्वान रावण के आचार्यत्व में शिव जी की स्थापना करने की प्रेरणा दी थी। भगवान श्री राम जी ने शिव जी की प्रतिष्ठा का यज्ञ कराने के लिए पहले रावण को बुलाने के लिए हनुमान जी को लंका भेजा था। बहुत विलक्षण कथा वहाँ की भक्तों। रावण ने धर्मतः यजमान श्री राम जी की प्रार्थना स्वीकार की। चलते समय उसने सोचा, यज्ञ में पत्नी की उपस्थिति अनिवार्य होती है। इस श्री राम जी की पत्नी को यहाँ से साथ नहीं ले जाता हूँ तो मूर्ख कहूँगा। श्री राम धर्मात्मा है, अन्याय से वे उन्हें कभी हड़प नहीं कर सकते। ऐसा सोच करके वो राम जी का धर्म का स्वरूप समझकर महाराज जानकी को अपने साथ ले करके आया था। इधर भगवान श्री राम की आज्ञा से हनुमान जी शिवलिंग लाने के लिए मनोवेग से कैलाश पर्वत पर गए, किंतु लीलाधारी की इच्छा से उन्हें शिवलिंग लाने में बहुत विलंब हो गया।
और प्रतिष्ठा का मुहूर्त निकलता हुआ देखकर आचार्य रावण ने शीघ्रता करने पर जानकी जी ने महाराज बालू का शिवलिंग बना दिया। उचित समय पर उसी की प्रतिष्ठा हुई। आचार्य रावण दक्षिणा में जानकी जी को मांग करके लंका वापस ले गया। ये थी उस समय की धर्म नीति महाराज। और रावण के जाते ही हनुमान जी शिवलिंग लेकर के राम जी के पास आ गए। वहां बालू के शिवलिंग की स्थापना देखी तो हनुमान जी थोड़ा दुखी हुए कि मैं लेट हो गया। भगवान राम जी ने समझाया कि स्थापना का मुहूर्त सार्थक करने के लिए ऐसा करना पड़ा, क्योंकि समय मुहूर्त का बीता जा रहा था। तो अपने परिश्रम की सार्थकता न देख करके मन दुखी हो रहा था हनुमान जी का। तो पूर्व स्थापित शिवलिंग को हटा दें और ये स्थापना करें जो मैं लाया हूँ, ऐसा सोचने लगे। तो श्री जानकी जी के कर कमलों द्वारा बनाए हुए बालू के शिवलिंग को सहज में हटा हटाना संभव नहीं था। अपनी पूंछ में लपेट करके उखाड़ने का प्रयास किया हनुमान जी ने, किंतु सफलता नहीं मिली। तो महाराज विचित्र लीला हुई, दुखी होने लगे हनुमान जी। भगवान राम जी ने उनके लाए हुए शिवलिंग को अपने अपने प्रतिष्ठापित लिंग के पहले विधि पूर्वक प्रतिष्ठापित कराकर उनका नाम हनुमदेश्वर रख दिया और वरदान दिया कि श्री रामेश्वर शिव जी के दर्शन पूजन का पूर्ण फल उसी को प्राप्त होगा जो पहले हनुमदेश्वर शिव जी का पूजन करेगा। तभी से हनुमदेश्वर का पूजन करके रामेश्वर का पूजन करने का नियम चालू हुआ। और आप लोगों ने रामायण में तो पढ़ा ही है भक्तों कि राम जी ने स्वयं अपने श्री मुखारविंद से रामेश्वर तथा सेतुबंध दर्शन पूजन का महात्म्य बताया है। भगवान राम जी ने कहा है ना, जे रामेश्वर दर्शन करी हैं ते तनु तजि मम लोक सिधरी हैं। जो गंगा जल आन चढ़ाई है सो सायुज्य मुक्ति नर पाई। होई काम जो छल तज से हैं भगति मोर ते शंकर दे।
मम कृत सेतु जो दर्शन करी हैं, सो बिनु शम भव सागर तरी हैं। इतनी महिमा स्वयं भगवान श्री राम ने अपने मुख से कही थी। दक्षिण भारत के तीर्थों की यात्रा किशोरी माता ने किया, साथ में भक्त लोग भी। किशोरी जी ट्रेन द्वारा रामेश्वर से प्रस्थित हो लगभग नौ बजे रात में मदुरा पधारी और पास की धर्मशाला में सभी भक्तों सहित उनका निवास हुआ। और विष्णु भगवान और गोपाल जी का दर्शन करते हुए श्री मीनाक्षी देवी का दर्शन किया। भारत में बहुत विशाल मंदिरों में मुख्य है मीनाक्षी देवी का। और उसी दिन मदुरा से ट्रेन द्वारा सायं पाँच बजे चल करके प्रातः चार बजे बरकला स्टेशन उतरकर सागर तथा झरने का स्नान करते हुए किशोरी जी ने भक्तों सहित जनार्दन भगवान का दर्शन किया। और ये स्थान हुआ भक्तों जहाँ ब्रह्मा जी ने समुद्र के तट पर यज्ञ किया था। उसमें कामधेनु और कल्प वृक्ष की सहायता से उन्होंने गर्वपूर्वक आतिथ्य सत्कार याज्ञिक संपूर्ण विधियों का पूर्ण करने का उपक्रम किया। तब गर्व प्रहारी जनहितकारी भक्त वत्सल भगवान वहां पर कहलाए। बात ये भक्तों की भगवान को अपने भक्तों का गर्व अच्छा नहीं लगता। भक्तों के अंदर विनम्रता, तृणादपि सुनिचेन वाला भाव ही अच्छा प्रभु को लगता है। इसलिए ब्रह्मा जी ने जो गर्व प्रकट किया था तो प्रभु को अच्छा नहीं लगा, इसलिए गर्व प्रहारी भगवान वहां हो गए। क्योंकि भगवान ने स्वयं कहा है ना, संस्कृत मूल शूल प्रद नाना, सकल शोकदायक अभिमाना, ताते करें कृपा निधि दूरे, सेवक पर ममता अति भूरी। तो भक्तों ये प्रभु का स्वभाव है। और ऐसा जब स्वयं प्रभु कहते हैं तो इस वाक्य को चरितार्थ करने के लिए ब्राह्मण का वेश बनाकर ब्रह्मा जी के पास आए और उनसे भवत भिक्षाम दे ऐसा बोल करके भिक्षा मांगा। और ब्रह्मा जी महाराज उस समय गर्व में थे, तो उपेक्षा पूर्वक भोजन वितरणशाला की ओर जाने का संकेत किया। उंगली से इशारा किया ब्रह्मा जी ने, उधर जाओ, यहाँ क्या भिक्षा मांग रहे हो? तो भगवान अन्य मनस को पाकशाला में अर्थात भोजन जहाँ बनता था वहाँ आकर पत्तल तो ग्रहण किए, किंतु ज्यों ही हाथ में जल लेकर मंत्र बोले, पत्तल सहित महाराज पूरी रसोई जो थी धरती में समा गई। इस घटना को देख करके ब्रह्मा जी शोकाकुल होकर ब्राह्मण देवता से कहने लगे, महाराज आपके पधारने से मेरा सारा यज्ञ विध्वंस हो गया। उधर ब्राह्मण वेशधारी भगवान भोजन कराने की प्रतिज्ञा पूरी करने के लिए उनसे सरोष बोलने, सरोष बोले प्रभु थोड़ा नाराज होके। तो भगवान ने कहा, अरे ब्रह्मा तेरी बुद्धि कैसी हो गई कि रसातल को चली गई रसोई, विचार तो कर। ब्रह्मा जी समाहित चित्त से विचार किया कि वास्तव में मेरे यज्ञ को विध्वंस करने वाला कोई साधारण व्यक्ति नहीं हो सकता है, अतः मेरी परीक्षा के लिए इस वेश में स्वयं भगवान ही पधारे हैं। ऐसा विचार करके वे द्विज रूपधारी भगवान के चरण कमलों में गिर करके बारंबार गिड़गिड़ा कर अपने अपराध की क्षमा याचना करने लगे। कहने लगे, प्रभु मुझे बहुत अहंकार हो गया था, आपने कृपा करके मेरे अहंकार का नाश किया है। भगवान तब श्री हरि के रूप में प्रकट हुए, जो ब्राह्मण रूप में आए थे। अब भगवान अपने निज स्वरूप में प्रकट होकर बोले, ब्राह्मण, अहंकार पूर्वक किया गया कोई भी सत्कर्म मेरी प्रसन्नता कारक नहीं होता है, इसलिए मेरी प्रसन्नता चाहने वाले अहंकार को त्याग देते हैं। और ऐसा बोलकर प्रभु अंतर्धान हो गए। उस पांच कोस की यज्ञस्थली में आज भी श्वेत, पीत और श्याम तीन प्रकार की मृत्तिका का पहाड़ स्थित है। वहां के लोगों का कहना है कि ब्रह्मा जी के उस यज्ञ का चावल श्वेत, लाल, पीत और श्याम मृत्तिका रूप से पर्वत में वो दिखाई पड़ते हैं। उसी में कुछ अन्य वस्तु मिलाकर जगत विख्यात जनार्दन धूप बनाई जाती है। और पांडु महाराज जब यात्रा करते हुए इस पवित्र भूमि पर पधारे, भगवान ने स्वप्न में आदेश दिया था कि मेरी मूर्ति इस स्थल से कुछ दूर समुद्र में है, उसे निकालकर मंदिर बनवाकर विधिपूर्वक स्थापित करो।
तो महाराज उस आदेश के अनुसार श्री पांडु महाराज ने उस मूर्ति की स्थापना की। वही आज श्री जनार्दन भगवान के नाम से विख्यात हैं, जिनका दर्शन करने के लिए भक्त लोग जो जानते हैं जाते हैं। माता वहाँ पहुँची हैं किशोरी जी, और वहाँ की कथा सब भक्तों को बताई है। तो अभी माता जी जनार्दन भगवान का दर्शन करने के लिए दक्षिण भारत में विराजमान है। हम उनको प्रणाम करके यहीं विराम दे रहे हैं और आगे उनकी इस लीला को फिर सुनाऊंगा। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।